एस बूड मॉनिंग एसे हैं अप लोग आता करते हुए आप लोग बहुत अच्छे हुए और मैं भी बहुत अच्छी हूँ और अभी तुन आता हैं और मेरे चैनल में आप लोगा बहुत स्वागत हैं और आज बनाने जा रही हूँ तरा के खायें आप लोगे ने खायें कोमेंट करके बताईए गाए यह मेरे पसंद के हैं कल हमने पत्तागोवी की पकोरे बनाई थी लेकिन बोल दिये कि हमको कभी टमाटर के पकोड़ा वड़ा की नहीं खिला ही मेरे फैब्रेक है एक बार बनाए थे तोई बता है बनाने को तो चलिए आज बनाई देते हैं हस्वेन के पसंद के पकवरे इसके लिए हम आलू वाले हैं आलू वाली है बनाते हैं और आपको भी दिखाते हैं आज़ा है एक्षण में में mayoría जेरा उइल लॉन इल डाले हूं और गालें ठीकोंके लल अजी आठ पते में से पद्वाट हैं अर्वेकिन गया इसना साथ कहा आपको दोती हैं फिर मैं इसमें मटर डेना भूल गई थी फ्रेंज तो फिर मैं मटर डिती हूं और थोड़ी सी गरम मसाला, जो आर बमालय को घ्रम इसलिए मैं पाकेट्स जार के डाल दे रही हूं, तो आप लोग यह देखिए मैं मठर में देखिये कैसे क्या बोलते हैं? में बाद में डाल रही हूं इसमें, और इसको मैं मिला दूँगी, कुछाइ में ही थुरा सा भून लूँगी, और फिर इसे मैं ठंडा होने के लिए रख दूँगी, पहले इसे, और अच्छे तरह के से मेश कर देना है, गुटली बिल्कुल नहीं रहेगा, और इसमें धेश दनिया पत्ते में डाल दूंगे क्योंकि धनिया पत्ता डालने से अच्छी स्वाद खुशू आती है उसके बार देखिए मिलाने बार मैं इसे रख दूंगे ठंडा होने के लिए और देखिए अब दूसरे स्टेप के और बढ़ते हैं देखिए टमाटर को जो है उपर के आईट वाला है अकापका टमाटर है लेकिन इसका मोटा अथी है चमडा वाला है टमाटर पतला अख नहीं बनेगा मोटा वाला कहीं ये मतलब बनेगी तो देखिए इसी तरह में पूरा हौल करके इसो गोल-गोल से पुड़ा चमबस के और चाहु गे सहरे से इसे में सभी क कोई सी तरह निकाल लूंगे और ये में simplify ने होगा परना सकते हैं जटनि जाती है इसका तो हम बनाएं यह रहा है मैं यह क paradigm को बहुत पषंद है रही होटील फ़केक खाले ही तो बोलै बनाने के लिए और अवर बनाय थे तब मैं यहीं पें नहीं आई थी तभी बनाए थे और बनाए थे इसको गाह में ही बनाए थे या नहीं बनाए थे गाह में बनाए थे तो देखिए मैं सभी को इसी पर का निकाल लेती हूं और आप लग देख सकते हैं और इसका जहने मैं चटनी बना लूँगी और अभी सब्जे भी बनाना है खाना में लंच जादा उपर तक नहीं भरना है जब टमाटर के जितना है उत्रा ही भरना है जरूरी नहीं है को सब्सक्राइब कि भरना है और बताईगा कि यह पकोरा कैसा बना है तो यह पकवरा में जो है दो तीन चीज की कमी हो गई है जैसे इसमें साबूत धनिया डालना था नहीं था मेरे पास तो कोई बात नहीं देखिए मैं बेशन ले ली हूँ बेशन को मैं घोल लूँगी बेशन में डाल देते हैं थोड़ा मिर्ची पौडर क्योंकि बचलों ती कि आप पतला नेल रे जाँगी तो अगहरो मोटा देशन को फ्रां यहां मिर्ची वह लेए देखिएbareगा मора नेले हो अधिक वह फ ll m कि उसको को स Our लाधल बनाना था मोटा बनाएगा तो आई वह की ऑष्बदू हो जाएगा इसे देख लिजे किस तरह से पेश्ट बना रहे हैं वें देख लिजे इसे तरह पेश्ट को बनाना है देखिए इतना इस पेश्ट गढ़ा रखना है इसी परकार से और कल आज है 29 कल है 30 कल मेरी बेटी का बड़े है तो मैं कोशिज करूंगी दिखाने का बढ्डे का मैं बता दे रही हूं आज इके वीडियो में मेरी बेटी का स्षेस बढ्डे का वीडियो बना दूँगी थोरा बहुत डेकित रे लोगा है तो मैं इस में पकोरे को तल ह्यूं टमाटर में लपिट भी अच्छी लगाए तो देखिये मैं इसी तरह को टमाटर में लपट लपटके डाल देती हूं इसी तरह अगर आप बनाईएगा तो इसी तरह बनाईएगा बहुत अच्छी लगती है खाने में क्योंकि मैं खाया करके ही वाइस रिकोडिंग कर रही हूं इसलिए मैं बता रहे हैं बहुत अच्छी लगी ती खाने में और जो थोरा सा मतलब बच गया था आलू का उसे मैं बना देती हूं आया कि रिख लगता है यह अच्छी रख pada घंड़ 25 पंड़ी पथा देती हूं गशी मतलब देख लगती आप लगति में क्या बक गगी क्या जब बिस सबॉता है हो में आलो बनाद देती हूं बच जाती है तो बना आपगर भला मस्त करके दो तिन डाल लाल के ज्यादा ने बनाई अपने फैमिली जितना है मेरा परिवार में उतना ही बनाई हूँ खाने के लिए देखिए और बड़ा बड़ा अच्छा बनता है फुल फुल के बहुत अच्छे लगती है खाने में तो देखे फिर आलू अला में तल लेती हूं सृष्यूं 했। मु 49 बोलते हैं छोटा-षोटा में बना रही है मार्केट में तो बड़ी-28 मिलती है। मैं दे रही हूं यह भी बहुत अच्छी लगी ठीक काने में 6 कर दीची क्याक धी है तो आप देख सकते हैं मैं सर्सो तेल में ही तल रही हूं ज्यादा यूज करती हूं बस पूरी पकाती हूं बस मैं रिफाइन वेल में अन्य तो मैं सर्सो में बनाते हूं दीखें मेरी सारी पकोड़ी तल गई है टामाटर की आलो चाप सबको तल लेती हूं आज नास्ते में पकोड़ी ही पकोड़ी है चलिए मिंते हैं नास्ते हैं फिर आप लोग देखिए फ्रेंस मेरे पकोड़ी बन गए हैं तो आलू चप आप लोग क्या बोलते हैं वालू बच गई थी ग्रेवी जो बनाए हुए थे तो आलू चप बना दिये और ये टामाटर वाला है लोग कर रहे नास्ता आप नो बोलिएगा रोज पकोड़ा पकोड़ा बना रही है तो मे अधिये लड़की को भी इसलिए लोग सर्दी हुआ कि रही पकोड़ा बना बना के खिला उड़े और कल इनका ही फर्माइज था टामाटर का नहीं बनाती है और ये टामाटर की और धन्या पति की चटनी मेरे गर जादा यही चटनी बनती है तो फ्रेंस आईए आप लोग खा लीजिए यह तो आलू अला खाए ना अब टमाटर वाला भी खाके टेस्ट करके बताईएगा कि कैसा बना है इने बना है इसमें कुछ कमी भी हो गई लेकिन कोई बात नहीं अच्छी वनी है मेरे पास वो नहीं है कि कोई भी समान मतलब एक समान नहीं है तो नहीं बनना चाहिए मैं उसे बनाती हूं चाहिए समान रहे या ना रहे मतलब कमी समान में मैं बना देता है इसी बात नहीं है तो यह चीन नहीं बनेगी लाइए अक्षिर बनाएंगे तो मैं वैसा ने करती हूं इसमें थोड़ी आम चूर पोडर लगती और साफु धन्या लगती मेरे पास जब लाएंगे तब बना देंगे इसी कोई बात नहीं है तो फिर चलिए मिलते हैं नेस्ट वीडियो में और अच्छे से रेसिफिक के साथ देजिए अपने नीतु को और प्यारे से नीतु मिलें एगले वीडियो गत्रा के लिए बाइग